नमस्कार, कार्यक्रम disclosure मा तपाईँलाई स्वागत छ। रातोपाटी अनलाइन टिभीको प्रस्तुति disclosure तपाईँ रातोपाटीको होम पेज र फेसबुक पेजमा एकैसाथ हेर्न सक्नुहुन्छ। यो कार्यक्रम हामी विभिन्न समसामयिक विषयहरूमा छलफल गर्ने गरी तयार गर्ने गर्छौँ। आज पनि हामी त्यस्तै एकजना नयाँ अतिथिका साथ उपस्थित भएका छौँ। तपाईँ धेरैले सुनेको नाम र धेरैलाई लाग्ने गरेको कि नेपालको बारेमा, नेपाललाई चिनाउने र नेपालका विभिन्न राजनीतिक सामाजिक विषयवस्तुहरूमाथि चिन्तन गर्ने धेरै विद्वानहरू नेपाल बाहिर पनि हुनुहुन्छ। त्यस्तै एकजना विद्वान हामीसँग हुनुहुन्छ, उहाँ हुनुहुन्छ आनन्द स्वरुप वर्मा। दिल्लीमा बस्नुहुन्छ र उहाँले नेपालको बारेमा रोल्पा से डोल्पा तक र नेपाल से जुड़े कुछ सवाल भन्ने किताब लेख्नु भएको छ। एभरेस्ट पर लाल झन्डा भन्ने किताब सम्पादन गर्नुभएको छ। उहाँले डकुमेन्ट्री पनि बनाउनु भएको छ। नेपालको वाम आन्दोलन र समग्र नेपालको राजनीतिक सामाजिक आन्दोलनको बारेमा उहाँ जानकार मानिनुहुन्छ। त्यसै गरेर उहाँले अफ्रिकाको बारेमा पनि राम्रो अध्ययन गर्नुभएको छ। अफ्रिकाका एकजना जानकार विद्वानको रूपमा उहाँ कहलिनु भएको पनि व्यक्तित्व हुनुहुन्छ। उहाँले अफ्रिकाको बारेमा लेख्नुभएको प्रख्यात किताबको नाम गोरी आतंक के खिलाफ काली चेतना। त्यस्तै धेरै अफ्रिकी उपन्यासहरू पनि उहाँले हिन्दीमा अनुवाद गर्नुभएको छ। अनुवादको व्यक्तित्व, त्यस्तै साहित्यदेखि राजनीतिसम्मका विभिन्न विषयमा चिन्तन गर्ने व्यक्तित्व र त्यसदेखि बाहेक उहाँको अर्को एउटा महत्त्वपूर्ण व्यक्तित्व छ, त्यो हो पत्रकार व्यक्तित्व। समकालीन तेस्री दुनियाँको सम्पादक हुनुहुन्छ। त्यस्तै गरेर साहित्यदेखि लिएर विभिन्न विषयमा, राजनीतिक सामाजिक विषयमा अनुसन्धान गर्ने उहाँको लामो जीवनकालको महत्त्वपूर्ण हिस्सा चाहिँ सन् उन्नाइस सय साठीको दशकमा सुरु हुन्छ र आजसम्म उहाँ सक्रिय हुनुहुन्छ। चौहत्तर वर्षको हुनुभयो तैपनि उहाँको सक्रियता घटेको छैन। उहाँ बेला बेलामा नेपाल आइरहनुहुन्छ। अहिले पनि उहाँ नेपाल आउनुभएको बखत हामीले उहाँसँग अन्तर्वार्ता गर्ने कोसिस गर्दैछौँ। वर्माजी, तपाईँलाई कार्यक्रममा स्वागत छ।
धन्यवाद।
तपाईँको जुन पत्रकार व्यक्तित्व, अनुसन्धानकर्ताको व्यक्तित्व, सांस्कृतिक राजनीतिक विषयमा किताबहरू लेख्ने लेखकको व्यक्तित्व, यो व्यक्तित्वको निर्माण अफ्रिकाबाट सुरु भयो, अफ्रिकाको अनुसन्धान गर्ने क्रमबाट सुरु भयो। अफ्रिकाको तपाईँको अनुभव बताइदिनुहोस् न थोरै।
ए, मैं गोरखपुर में छात्र जीवन में था और इंजीनियरिंग का छात्र था। अफ्रीका में मेरी दिलचस्पी जो पैदा हुई वो भी एक बहुत एक अचानक एक ऐसी घटना हो गई थी कि जिन दिनों मैं छात्र था उन्हीं दिनों कांगो में आज़ादी मिली थी। ये सिक्सटीज़ की बात है।
हम्म।
और पैट्रिस लुमुम्बा वहाँ के प्रधानमंत्री चुने गए। एक इलेक्शन हुआ, डेमोक्रेटिक इलेक्शन हुआ, उसमें पैट्रिस लुमुम्बा चुने गए।
हम्म।
लेकिन वो जो वो बेल्जियम की कॉलोनी था,
हम्म।
तो वहाँ जो सरकार थी उसने इनको प्रधानमंत्री नहीं बनने दिया।
हम्म।
कुछ ऐसा षड्यंत्र किया कि उस इलेक्शन को ही अवैध घोषित कर दिया और लुमुम्बा को जेल में डाल दिया गया।
हम्म। हम्म।
फिर जेल से लुमुम्बा ने संयुक्त राष्ट्र के महासचिव हुआ करते थे डैग हैमरशोल्ड, तो डैग हैमरशोल्ड के नाम उन्होंने कुछ चिट्ठियाँ लिखी थी
हम्म। हम्म।
और वो चिट्ठियों का एक कलेक्शन मुझे पीपल्स बुक हाउस में एक किताब थी, वहाँ वो कलेक्शन मिला, नई नई छप के आई थी। तो उसमें मैंने पैट्रिस लुमुम्बा की जो चिट्ठियाँ पढ़ी तो उससे मैं बहुत प्रभावित हुआ।
हम्म।
और उसमें लुमुम्बा ने यह भी कहा था संयुक्त राष्ट्र से कि हो सकता है मेरी हत्या कर दी जाए, और लुमुम्बा की हत्या कर दी गई। तो जब लुमुम्बा की हत्या हुई तो मैं बहुत विचलित हुआ उस घटना से।
हम्म।
हम्म, और उसके बाद मेरी दिलचस्पी अफ्रीका में पैदा हो गई कि आखिर क्यों लुमुम्बा की हत्या हुई।
हम्म।
तो लुमुम्बा के जरिए मैं अफ्रीका में प्रवेश कर गया और फिर अफ्रीका की राजनीति, अफ्रीका की साहित्य और वो सारा कुछ मैं वहीं रह करके, गोरखपुर में ही रह करके, जो भी बाहर से अखबार आते थे दिल्ली से या वहाँ एक बुक स्टॉल पर टाइम और न्यूज़ वीक वगैरह जो मैगजीन और लाइफ, ये सब मैगजीन्स जो आती थी, उसमें से अफ्रीका वाला हिस्सा मैं देख करके उसकी क्लिपिंग लेने लगा, नोट लेने लगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
फिर मैं पूरी तरह अफ्रीका में डूब गया।
हम्म। भारतमा जन्मेर गोरखपुरमा काम गरेको मान्छे अफ्रिका लुमुम्बा प्रतिको एउटा आकर्षण हुँदै अफ्रिकाको बारेमा जान्न खोज्नुभयो।
जी। जी।
त्यो, त्यो चाहिँ एसियाकै बारेमा जान्न बढी खोज्नुपर्ने थियो नि होइन? त्यो किन अफ्रिका पुग्यो रुचि?
नहीं, अफ्रीका के प्रति रुचि तो वो लुमुम्बा वाली घटना से हुई।
हम्म,
और जब अफ्रीका के अंदर मैं प्रवेश कर गया अध्ययन के माध्यम से, तो मुझे लगा कि ये उपनिवेशवाद के बारे में फिर जानकारी, क्योंकि इंजीनियरिंग का छात्र रहते हुए मुझे इन सब चीज़ों को पढ़ने का मौका नहीं मिलता था, तो मेरी अरुचि होती गई इंजीनियरिंग से। और नतीजा ये हुआ कि थर्ड ईयर में मैं एक सब्जेक्ट में फेल हो गया और उसमें सप्लीमेंट्री आ गया हैं। और फिर मैंने इंजीनियरिंग छोड़ ही दिया तीन साल पढ़ने के बाद, मैकेनिकल इंजीनियरिंग। और शायद अफ्रीका के प्रति जो दिलचस्पी थी, उपनिवेशवाद, साम्राज्यवाद, और फिर धीरे धीरे मैं कम्युनिस्ट साहित्य, चूँकि पीपीएच से ही वो किताब मिली थी और वहीं जा कर के मैं ढूंढता था, तो मैं गोर्की को, दोस्तोवस्की को, तुर्गनेव को, इन लोगों को पढ़ते पढ़ते फिर धीरे धीरे मार्क्स और लेनिन, और उसके बाद कुछ ऐसे मित्र भी मिलते गए जिनसे एक इंटरेक्शन होता गया। तो वो मेरा एक्चुअली मेरा फॉर्मेशन वाला जिसको पीरियड कहते हैं ना, कि एक विचार के निर्माण की प्रक्रिया शुरू हो रही थी। और मैं इस मामले में बहुत सौभाग्यशाली अपने को मानता हूँ कि विचार के निर्माण की जो प्रक्रिया शुरू हुई वो एक ऐसी राजनीति के साथ जो समाज के उपेक्षित लोगों, हाशिए पर पड़े लोगों के पक्ष वाली राजनीति है, जिसको ब्रॉडली कम्युनिस्ट राजनीति कहते हैं, और मार्क्सवाद लेनिनवाद के संपर्क में मैं वहाँ से आया। और तब फिर न केवल अफ्रीका बल्कि एशिया, अफ्रीका, लैटिन अमेरिका, यानी तीसरी दुनिया के देशों, भारत, इन देशों में जहाँ जहाँ जन आंदोलन चल रहे थे उनके बारे में दिलचस्पी बढ़ती गई। और 1969 में मैं जब दिल्ली आया गोरखपुर छोड़ करके, तो एक तो और सब कई सारे कारण थे ही दिल्ली आने के पीछे, लेकिन मुख्य कारण एक ये भी शायद था कि मुझे वहाँ और भी अध्ययन का मौका मिलेगा उन विषयों के बारे में जो मेरी दिलचस्पी के विषय हैं।
तपाईँले त्यति बेलासम्म इन्जिनियरिङ छोडिसक्नुभयो। अब तपाईँको ध्यान राजनीतितिर, साहित्यतिर त्यता आयो। त्यही बेलामा तपाईँको दुईवटा कुरा, एउटा उपनिवेश विरोधी चेतना, अर्को मार्क्सवादी चेतना, यो दुईवटा चेतना। त्यो उमेर यङ उमेर थियो, आज चौहत्तर वर्षको हुनुभयो।
हाँ, ये बात नाइनटीन सिक्सटी नाइनटीन सिक्सटी नाइन में मैं दिल्ली आया तो उस समय मेरी उम्र छब्बीस सत्ताईस साल की थी।
कस्तो महसुस हुन्छ अहिले याद गर्दा? त्यो त्यो अहिले बुढो हुँदाखेरि त्यो चेतना उस्तै छ, तपाईँमा उस्तै देखिन्छ त्यो चेतना?
नहीं, मुझे लगता है कि मैंने जितना भी मुझे समय मिला उसका मैंने बहुत सही इस्तेमाल किया, और आगे भी मुझे जो समय मिलेगा उसका वैसा ही इस्तेमाल करूँगा।
थोड़ा कठिन जीवन होता है इसमें, आप अपने मन का जब काम करते हैं तो संघर्ष करना पड़ता है, लेकिन अंदर से जो एक आनंद की अनुभूति होती है वो बहुत अच्छी है। और आदमी के अंदर एक केवल काम करना नहीं बल्कि एक सेंस ऑफ अचीवमेंट भी होना चाहिए कि उसे लगे कि मैं जो कुछ कर रहा हूँ वो प्रासंगिक है कि नहीं, वो सार्थक है कि नहीं। तो मुझे अब तक कभी ऐसा नहीं लगा कि मैं जो कर रहा हूँ वो सार्थक नहीं है या प्रासंगिक नहीं है। हो सकता है कि ए, मेरे परिवार के लिए, पारिवारिक जीवन के लिए, जीवन की तमाम सुख सुविधाओं के लिए वो उतना सार्थक ना हो, लेकिन जिस दिशा में मैं काम कर रहा हूँ वो एक व्यापक समाज के लिए वो ज़रूर सार्थक होगा। अगर वो सार्थक नहीं होता है तो फिर काम का कोई मतलब नहीं, जीवन का कोई मतलब नहीं। देखिए, उस समय मैं जब गोरखपुर में था मैं कहानियाँ भी लिखता था, और जब मैं दिल्ली आया तो कहानीकार के रूप में ही मेरी पहचान थी। जो मेरे तमाम मित्र दिल्ली में हैं, जो साहित्यकार मित्र हैं, तो उनके बीच में मैं कहानीकार के ही रूप में आया था, कथाकार के रूप में।
एउटा कथाकारको रूपमा,
मेरी तकरीबन दस बारह कहानियाँ देश की जो प्रतिष्ठित पत्रिकाएं हैं हिंदी की, उसमें प्रकाशित हो चुकी थी। और लोग कहते थे कि मैं अच्छा कहानीकार, कथाकार हो सकता हूँ हूँ। लेकिन फिर धीरे धीरे राजनीतिक सक्रियता शुरू हुई, जो गोरखपुर से ही शुरू हो गई थी, जब मैं वहाँ पर स्टूडेंट फेडरेशन का मेंबर था। और नाइनटीन सिक्सटी सेवन में जब नक्सलबाड़ी की घटना हुई और स्टूडेंट फेडरेशन वहाँ की सीपीएम, जो सीपीआईएम है, communist party of India Marxist का छात्र संगठन था, लेकिन सिक्सटी सेवन में नक्सलबाड़ी की घटना के बाद पार्टी में विभाजन हो गया और एक सेक्शन नक्सलबाड़ी के संघर्ष के समर्थन में आया, मैं उस सेक्शन के साथ चला गया नक्सलबाड़ी। तो फिर राजनीतिक सक्रियता बढ़ गई। और जब मैं दिल्ली आया उस समय तक राजनीतिक सक्रियता, पत्रकारिता, अफ्रीका, उपनिवेशवाद, जनतांत्रिक आंदोलन, इन सब चीज़ों में इतना ग्रस्त हो गया कि कहानी लेखन छूटता चला गया। और पिछले चालीस पचास साल से मैं ये सोचता हूँ कि मैं कभी लिखूंगा फिर कहानियाँ, लेकिन ये सोचने की बात होती है।
तपाईँले अब अर्को अर्को काम गर्नुभयो होइन, अरू किताबहरू लेख्नुभयो, राजनीतिको बारेमा लेख्नुभयो, नेपालको बारेमा, अफ्रिकाको बारेमा, भारतकै बारेमा धेरै अनुवाद गर्नुभयो।
नक्सलबाडीको कुरा गर्नुभयो, नक्सलबाडी आन्दोलन जहाँ जति बेला शक्तिशाली थियो बङ्गालमा, त्यो एक समयमा गएर त्यो ध्वस्त भयो। त्यो आन्दोलन ध्वस्त हुने बेलासम्ममा पुग्दा त्यसले नेपालमा पनि कम्युनिस्ट आन्दोलनलाई कुनै न कुनै रूपमा उत्प्रेरित गरिरह्यो।
जी।
तपाईँलाई कस्तो महसुस भयो जब नक्सलबाडी आन्दोलन उहाँ ध्वस्त हुँदै थियो? कस्तो महसुस भयो त्यति बेला?
देखिए, नक्सलबाड़ी आंदोलन का प्रभाव नेपाल पर भी पड़ा था, जैसा कि आपने खुद कहा, और झापा का जो आंदोलन था वो उसी से प्रभावित था। और बेसिकली नक्सलबाड़ी का आंदोलन एक किसान आंदोलन था। और वह ध्वस्त हुआ, इसमें कोई शक नहीं, क्योंकि उसका दमन बहुत बुरी तरह किया। उसमें भारत में श्रीमती इंदिरा गांधी की सरकार थी और वहाँ सिद्धार्थ शंकर राय पश्चिम बंगाल में डोमिनेट कर रहे थे इंदिरा गांधी के प्रतिनिधि के रूप में। तो इन लोगों ने मिलकर पूरी तरह से दमन किया। लेकिन नक्सलबाड़ी के संघर्ष ने एक नई राजनीति को जन्म दे दिया था। और मैं बहुत संक्षेप में थोड़ा सा नक्सलबाड़ी जिस राजनीति की बात मैं कर रहा हूँ, क्योंकि देखिए जब नक्सलबाड़ी वाली घटना हुई तो पश्चिम बंगाल में लेफ्ट फ्रंट का शासन था, जिसमें कांग्रेस भी थी और ज्योति बसु जो सीपीएम के नेता हैं वो उस समय होम मिनिस्टर थे। ठीक है, सीपीएम के ही एक लीडर थे हरे कृष्ण कोनार, वो राजस्व मंत्री थे, रेवेन्यू मिनिस्टर थे। नक्सलबाड़ी वाला इलाका हरे कृष्ण कोनार का था, जहां वो तमाम अपने कैडर्स को आर्म्ड स्ट्रगल के बारे में बताते थे कि आर्म्ड स्ट्रगल ज़रूरी है किसानों को मुक्ति दिलाने के लिए, जमींदारों से उनके उनके आक्रमण का प्रतिरोध करने के लिए हथियार उठाना ही पड़ेगा। ये सारी ट्रेनिंग चल रही थी। और उसी समय जब नक्सलबाड़ी के किसानों ने संघर्ष शुरू किया, केंद्र के निर्देश पर पश्चिम बंगाल की सरकार ने उसका दमन करना शुरू कर दिया। जबकि वो लोग समझ रहे थे कि ज्योति बसु तो हमारे ही लीडर तो हैं, जो होम मिनिस्टर हैं, तो दमन नहीं हमारा होगा। तो यहाँ से एक मोहभंग की प्रक्रिया शुरू हुई कि कोई कम्युनिस्ट सत्ता में आने के बाद क्या उसकी जिम्मेदारी उस सत्ता को बचाना है या क्रांति को आगे बढ़ाना है? क्योंकि आप तो यही कह के सत्ता में आते हैं ना कि यह एक साधन के रूप में हम इसका इस्तेमाल करेंगे क्रांति को आगे ले जाने के लिए। लेकिन वहाँ तो दमन आपने करना शुरू कर दिया, तो वहाँ से पार्टी अलग हुई। और वहाँ की जो दार्जिलिंग यूनिट के जो लोग थे, चारू मजुमदार थे, कॉमरेड कानू सान्याल थे, जंगल संथाल थे, खोखन मजुमदार थे, ये सारे लोग उस यूनिट के थे। इन लोगों ने अलग होने की घोषणा की और पूरे देश में। अब आपने पूछा कि जब उसका दमन हुआ तो मेरे ऊपर उसका क्या प्रभाव पड़ा या हम लोगों ने कैसे सोचा?
चारू मजुमदारको अन्त्य दुखद तरिकाले भयो। त्यसको प्रभाव नेपालको कम्युनिस्ट आन्दोलनमा पनि कुनै न कुनै रूपमा परेको छ।
हाँ, वो तो जरूर पड़ा होगा। और चारू मजुमदार की तो हत्या एक तरह से हुई ना, क्योंकि आप कस्टडी में जो आदमी ऑक्सीजन सिलेंडर पर पूरी ज़िंदगी चला रहा हो, वो तो उसके लिए अगर आप दवा भी देना बंद कर दें थोड़ी देर के लिए तो उसकी मृत्यु हो जाएगी। तो आप तो कह देंगे कि हिरासत में मौत हो गई, उसको आप प्राकृतिक मौत करेंगे, लेकिन ये तो हत्या थी। तो उसका असर, जो सेटबैक हुआ नक्सलबाड़ी वाला आंदोलन का, उसका असर हर जगह पड़ा। और जाहिर सी बात है कि मुझ जैसे और मेरे साथियों पर भी पड़ा। लेकिन हम लोगों के अंदर एक विश्वास था कि जिन परिस्थितियों ने नक्सलबाड़ी आंदोलन को जन्म दिया, जिन परिस्थितियों ने, वे परिस्थितियां न केवल बनी हुई हैं बल्कि और भी ज़्यादा सघन हुई हैं। तो कोई भी आंदोलन किसी परिस्थिति की उपज होता है ना, तो अगर वही परिस्थितियां और भी ज़्यादा घनीभूत हो गई हैं तो इसका मतलब आने वाले दिनों में और भी तेज़ी से यह आंदोलन होगा, भले ही इस समय सेटबैक में वो चला गया हो, दमन हो गया हो। और वो फिर हम लोगों ने देखा कि 1980 के बाद फिर एक उभार आया, जिसको भारत सरकार और व्यापक तौर पर माओवादी आंदोलन के रूप में जानते हैं, लेकिन ये वही उभार था। तो इसलिए मैं कभी निराश नहीं हुआ। जैसे नेपाल की घटनाओं में एक के बाद एक के बाद एक सेटबैक आते गए हैं, लेकिन मैं अभी भी बहुत आशावादी हूँ, क्योंकि
नेपालको बारेमा म जोड्ने जोड्ने नै वाला छु तुरुन्तै। एउटा तपाईँले भन्दै गर्दा याद आयो, सत्तामा पुगेको एउटा कम्युनिस्ट पार्टीको नेता अथवा कम्युनिस्ट पार्टीका नेतृत्वका मान्छेहरू अचानक सत्तालाई समाज परिवर्तनको लागि प्रयोग गर्नुपर्ने ठिक उल्टो काम गरिरहेका छन्। त्यो त्यो एउटा देखियो त्यहाँ पनि, नेपालमा पनि त्यस्तो देखिन्छ। अब एउटा कुरा भनिदिनुहोस्, नेपालको बारेमा, नेपालको कम्युनिस्ट आन्दोलन, नेपालको समाज, नेपालको राज्य सत्ताको बारेमा तपाईँको रुचि कहाँबाट पैदा भयो?
जी, नेपाल के बारे में मेरी रुचि अगर मैं याद करूं तो 1980 में मैंने समकालीन तीसरी दुनिया का प्रकाशन किया, जो पत्रिका है। उससे पहले मेरे सामने कई प्रलोभन आए थे जिनको मैं ठुकराता गया था। जैसे 1970 से 1974 तक मैंने आकाशवाणी में नौकरी की, हिंदी समाचार विभाग में, दिल्ली में।
अच्छा,
और उन्नीस सौ चौहत्तर में मुझे आकाशवाणी से निकाला गया था।
हम्म।
सरकार विरोधी उस समय आपको याद होगा उन्नीस सौ पचहत्तर में भारत में इमरजेंसी लगी थी, तो इमरजेंसी के शैडो उन्नीस सौ चौहत्तर से ही दिखाई देने लगे थे।
इमरजेंसी। हम्म। हम्म।
तो मैं चूँकि अंदर से पूरी तरह से अपने को एक राजनीतिक कार्यकर्ता, एक एक्टिविस्ट के रूप में महसूस करता था, तो नौकरी मैं करता था, लेकिन नौकरी के अलावा वाला जो समय था उसमें मेरी राजनीतिक सक्रियता ही रहती थी।
हम्म। हम्म।
लोगों को जागरूक करना, मीटिंगें करना, ये सारा कुछ, धरना प्रदर्शन में हिस्सा लेना।
हम्म।
तो मेरे खिलाफ दूसरे गोरखपुर से मेरे खिलाफ जो रिपोर्ट गई थी, इन सबको जोड़ करके मुझे वहाँ से निकाल दिया गया।
हम्म। हम्म।
तो जब निकाला गया तो <clears throat> कायदे से वो रिपोर्ट जो गोरखपुर से चार साल में पहुंची थी उसे छः महीने के अंदर पहुंचना चाहिए था, लेकिन ब्यूरोक्रेसी का जो काम करने का तरीका है, पहुंचते पहुंचते चार साल लग गए और मैं चार साल आकाशवाणी में रहता रहा।
हम्म। हम्म। हम्म।
इस बीच तीन साल की जो मेरी रिपोर्ट थी, जिसको सरकारी भाषा में सी आर कहते हैं, कॉन्फिडेंशियल रिपोर्ट, किसी भी सरकारी कर्मचारी की एक कॉन्फिडेंशियल रिपोर्ट साल में दी जाती है, जो उसका बॉस जो है वो भेजता है।
अच्छा। हम्म।
तो हमारी सी आर दो साल की एक्सीलेंट थी, एक साल की एक्स्ट्राऑर्डिनरी थी मेरी, हैं, काम का रिकॉर्ड इतना अच्छा था।
हम्म। हम्म। काम का रिकॉर्ड। हम्म।
और मैं काम करने में जितनी देर मैं काम करता था, मैं बहुत सिंसियरली काम करता था, क्योंकि ये मानता हूँ मैं कि अगर काम कर रहे हैं आप कहीं भी, नहीं सहमत हैं आप इस्तीफ़ा दे दीजिए, लेकिन काम कर रहे हैं तो सिंसियरली करिए।
हम्म। हम्म।
तो वो रिपोर्ट मेरी बहुत अच्छी थी। अब मुझे निकाल दिया गया विदाउट असाइनिंग एनी रीज़न। ये उसमें लिखा हुआ था कि your services are no more required, बस अब कोई रीज़न नहीं था।
हम्म। हम्म।
तो इसको लेकर के वहाँ आंदोलन शुरू हुआ। तो आंदोलन जब होता था और जब हमारे आंदोलन में टेक्निकल स्टाफ, एक मुद्रा राक्षस एक हिंदी के बड़े भारी अच्छे लेखक थे, अभी कुछ दिनों पहले उनका निधन हुआ है, तो मुद्रा राक्षस यूनियन के लीडर थे वहाँ आकाशवाणी स्टाफ यूनियन के, तो उनके नेतृत्व में आंदोलन चल रहा था।
हम्म। हाँ। हम्म। अच्छा। हम्म।
और जब टेक्निकल स्टाफ आता था कि हम रेडियो ब्लैकआउट कर देंगे आधे घंटे के लिए या पंद्रह मिनट के लिए, तो मुझे रीइंस्टेट कर दिया जाता था और मैं फिर नौकरी, तो मैं तीन बार टर्मिनेट हुआ, तीन बार रीइंस्टेट हुआ और अंत में मुझे फाइनली टर्मिनेट कर दिया गया।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो आकाशवाणी में जब मैं था, और आपका सवाल क्या था? मैं
नेपालमा रुचि कसरी पैदा नेपालको बारेमा?
हाँ हाँ तो आकाशवाणी से निकाले जाने के बाद मैंने फ्रीलांसिंग शुरू कर दी। इस बीच मेरे पास दो तीन ऑफ़र आए। एक जगह एक अखबार निकल रहा था अमृत प्रभात इलाहाबाद से, जिसका लखनऊ एडिशन निकलना था, उसका संपादक मुझे बनाया जा रहा था। मैं गया भी इलाहाबाद, मैंने संस्करण एक दो निकाले उनके अंक, लेकिन जब दिल्ली लौट के आया तो मैंने सोचा कि नहीं है, मैं संपादक अगर बन जाऊंगा किसी अखबार का तो क्या इससे हो जाएगा। फिर बीबीसी में जगह निकली, उसमें मैंने रिटन टेस्ट दिया, उसको क्वालिफाई कर गया। फिर इंटरव्यू के लिए जब इंटरव्यू का समय आया तो मैंने सोचा कि अगर इंटरव्यू में मैं सेलेक्ट हो गया तो मैं तो लंदन चला जाऊंगा। तो हाँ, तो फिर मेरे दिमाग में मेरे दिमाग में कुछ सपने थे एक्चुअली, जो मैं भारत में ही रह के कर सकता था।
बीबीसी को।
तो जब ये दो तीन चीज़ें हुई तो परिवार में भी एक असंतोष हुआ कि ये तो कोई काम ही नहीं करना चाहते, मतलब करना क्या चाहते हैं। तो मैंने तय किया कि नहीं, मैं अपने जो करना चाहता हूँ उसको शुरू करता हूँ। मैंने पत्रिका का प्रकाशन शुरू किया, समकालीन तीसरी दुनिया।
समकालीन
और समकालीन तीसरी दुनिया के पहले अंक से ही, मतलब पहले अंक आमतौर पर भारत में जब कोई किसी पत्रिका को छापता है नया नया तो एक हज़ार प्रतियाँ, मैंने पहले अंक की ही तीन हज़ार प्रतियाँ छापी थी और वो सारी प्रतियाँ बिक गईं। और उसके बाद समकालीन तीसरी दुनिया ने एक छाप छोड़नी शुरू कर दी और मुझे लगा कि ठीक मैंने निर्णय लिया है। तो समकालीन तीसरी दुनिया के पाठक नेपाल में भी काफ़ी हुए वहाँ से, क्योंकि ये एट्टीज़ में नेपाल में भी बहुत उथल पुथल वाला वो पीरियड था।
हाँ।
हाँ, आपका हुआ वो छत्तीस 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 साल का आंदोलन जो था।
छत्तीस छत्तीस साल का आंदोलन।
तो उस समय पोखरा में एक घटना हुई थी, जो दो लड़कियां बलात्कार के बाद उनकी हत्या, नमिता और सुनीता कांड हुआ था, वो सब था।
नमिता नमिता सुनीता कांड।
तो नेपाल की एक बहुत बड़ी एक्टिविस्टों की आबादी भारत में रहती थी, तो उन लोगों को वो पत्रिका मिली, तो धीरे धीरे वो पत्रिका यहाँ आने लगी। और भोटाहिटी में एक निरंजन गोविंद वैद्य की दुकान थी, जो बड़े अच्छे कॉमरेड थे और यहाँ कम्युनिस्ट पार्टी के संस्थापकों में से एक थे।
कम्युनिस्ट पार्टीको संस्थापक
तो उनकी किताब, उनकी दुकान से हमारी चार सौ पाँच सौ प्रतियाँ बिका करती थी समकालीन तीसरी दुनिया के, काठमांडू में और अगल बगल में भी, क्योंकि मुख्यतः दो ही जगह का मैगजीन आती थी हमारी, काठमांडू में और विराटनगर में।
यहाँ काठमाडौँमा।
विराटनगर में एक दुकान थी बाजे को पसल करके, वहाँ आती थी, और कुछ प्रतियाँ दमक भी जाती थी जो मैं दिल्ली से भेजता था। यानी दमक, विराटनगर और काठमांडू मुख्य ये तीन जगहें थीं।
काठमाडौँ।
तो इसकी वजह से यहाँ के कुछ मित्रों ने मुझसे कहा कि एक बार आप नेपाल आइए।
हम्म,
तो मैं नेपाल आया और नेपाल आने के बाद 1980 का वही आंदोलन चल रहा था कैंपस में काफ़ी।
हम्म,
हमारे मित्र थे, छात्र नेता थे टंक कार्की, उनके साथ मैं रुका और एक रात वो भी अंडरग्राउंड थे उस समय, उनके साथ एक रात रुका और मैंने बहुत सारे नोट्स लिए नेपाल पर, नेपाल के आंदोलन के बारे में।
हम्म, हम्म, हम्म,
और उन्हीं दिनों शायद या उससे कुछ पहले सिंधुली में एक घटना हुई थी, आज़ाद कामरेड थे जिनका नाम ऋषिराज देवकोटा था, उनकी हत्या हुई थी।
ऋषि आज़ाद।
तो वो वाला मामला उन्होंने मुझे बताया, सब मैंने उस समय नोट्स लिए। और फिर मेरी नेपाल में दिलचस्पी वहाँ से पैदा हुई और फिर नेपाल पर मैंने अध्ययन शुरू किया।
यसको मतलब तपाईँको नेपालको प्रतिको दिलचस्पी तपाईँको पत्रकारिताबाट सुरु भयो।
जी।
नेपालको कम्युनिस्ट आन्दोलनलाई तपाईँले नजिकबाट हेर्न थाल्नुभयो, किनभने नेपालका धेरै कम्युनिस्ट एक्टिभिस्टहरू इन्डियामा इन्डियामा पनि हुने गर्थे, स्वाभाविक हो, अहिले पनि हुन्छन्।
बिल्कुल।
नेपालको सबै आन्दोलनहरू इन्डियासँग कुनै न कुनै रूपमा जोडिन्छन्, यहाँका एक्टिभिस्टहरू उहाँ हुन्छन्, सङ्गठन पनि नेपालको भारतमा छ।
जी हाँ।
अब तपाईँ आजसम्म आइपुग्दाखेरि नेपालको बारेमा जान्ने एकजना जानकार र विद्वान मानिनुहुन्छ जसले नेपालको बारेमा किताबै लेख्नु भएको छ। नेपालको कम्युनिस्ट आन्दोलनलाई सरसर्ती हेर्दाखेरि तपाईँको आफ्नै देशमा भारतमा भइरहेको कम्युनिस्ट आन्दोलन र नेपाल हेर्दाखेरि एक समय त नेपाल धेरै उत्साहजनक, भारतमा भन्दा धेरै ठुलो क्रान्तिको सम्भावना नेपालमा देखिन्थ्यो भनेर हामीले पनि पढ्न पा पाउँथ्यौँ त्यस्ता कुराहरू। त्यो समय सम्झिँदा र आजको समय सम्झिँदा कस्तो फरक पाउनुहुन्छ?
देखिए, नेपाल और भारत आबादी और क्षेत्रफल की दृष्टि से बहुत फ़र्क है। नेपाल एक छोटा देश है, थोड़ी आबादी है। भारत एक बहुत बड़ा देश है और बहुत ज़्यादा आबादी है, लेकिन विविधता दोनों जगह एक जैसी है। मतलब यहाँ भी बहुत सारी डाइवर्सिटी है, तमाम भाषाएं हैं, तमाम जातियां हैं, वैसे ही भारत में भी है। लेकिन जो एक बहुत महत्वपूर्ण बात है कि भारत ब्रिटेन का उपनिवेश रहा बहुत लंबे समय तक, नेपाल कभी उपनिवेश नहीं रहा। नेपाल में राजतंत्र था एक लंबे समय से, पृथ्वीनारायण शाह के समय से लेकर के करीब ढाई सौ साल तक यहाँ राजतंत्र रहा और लगभग इतना ही साल तक हम उपनिवेश वाली स्थिति में रहे।
तो नेपाल में सामंतवाद विरोधी आंदोलन की परंपरा बड़ी पुरानी है। हम्म। अगर आप देखें तो मतलब लखन थापा का जो आंदोलन था, उसके बाद फिर प्रजा परिषद के लोगों का आंदोलन हुआ, फिर नेपाली कांग्रेस ने भी सशस्त्र संघर्ष किया, फिर वो डॉक्टर के आई सिंह, भीमदत्त पंत वगैरह का एक आंदोलन रहा, फिर ये जो जनयुद्ध एक बहुदलीय की मांग को लेकर, उसके बाद मतलब मुख्य मुख्य जो पड़ाव रहे आंदोलन के, फिर माओवादी जनयुद्ध तक। तो आंदोलनों की एक श्रृंखला रही है नेपाल में, इसलिए व्यापक जनमानस जो है वो आंदोलनों का अभ्यस्त है और वो उसके मानस में आंदोलन घर कर चुका है। और मोटे तौर पर ये व्यापक तौर पर कहें तो ये एक लेफ्टिस्ट है, वामपंथी है, जनपक्षीय है। केवल उस हिस्से को छोड़ दें जो सामंतों के साथ हैं या सामंतों के हितों का प्रतिनिधित्व करने वाली अगर कोई पार्टी है तो उनको जैसे राष्ट्रीय आर क्या आरपीपी या प्रजातंत्र पार्टी या नेपाली कांग्रेस के बाद का जो दौर रहा है, तो भारत में ऐसा नहीं था। भारत में कुछ हिस्से थे अलग अलग, जैसे आदिवासियों का आंदोलन था, जब बिरसा मुंडा का आंदोलन था, संथाल आंदोलन जो कहते हैं, या ये टुकड़े टुकड़े में आंदोलन थे, व्यापक तौर पर नहीं, उसकी विशालता की वजह से भी है। फिर वो तेलंगाना का आंदोलन था, जिसकी वजह से आंध्र प्रदेश में एक मानसिकता व्यापक तौर पर एक वामपंथी मानसिकता है। बाकी हिंदी बेल्ट तो पूरी तरह से अछूता रहा है आंदोलनों से। यूपी, बिहार, राजस्थान, हरियाणा, मध्य प्रदेश, ये जो पूरा हिंदी बेल्ट है जो कि लगभग आधा हिंदुस्तान है, तो वहाँ तो आंदोलन की मानसिकता ही नहीं थी, वहाँ कोई रिफॉर्मिस्ट मूवमेंट भी नहीं हुआ। अगर आप देखें तो कबीर के बाद कोई समाज सुधार वाला ऐसा संत भी नहीं पैदा हुआ जैसा बंगाल में या तमिलनाडु में। तमिलनाडु में रामकृष्ण नायकर, हैं, पेरियार का जो आंदोलन था, बंगाल में आंदोलन रहा हमेशा।
पंजाब तक में रहा है और लेकिन हिंदी बेल्ट बहुत इससे अछूता रहा। तो जब हम नेपाल के आंदोलन और भारत के आंदोलन की तुलना करते हैं तो इस बात को ध्यान में रखना और उपनिवेश होने की वजह से हमारी एक मानसिकता औपनिवेशिक हुई। हमारी औपनिवेशिक मानसिकता जो रही है हमारी पूरी शिक्षा में, हमारे एकेडमिक्स में, हमारे इंटेलेक्चुअल्स में, वह औपनिवेशिक मानसिकता एक रही है और उस मानसिकता को ख़त्म करने की कोई सजग, सचेत, सायास प्रयास भी नहीं हुआ, जिसको हम कह सकते हैं कि जो डीकोलोनाइजेशन ऑफ माइंड, जिसको न्गुगी वा थियोंगो कहते हैं डीकोलोनाइजेशन ऑफ माइंड, वो कोई कोशिश हमारे यहाँ नहीं हुई।
अफ्रीकामा त यसको ठुलै ठुलै बहस छ त्यहाँ।
हाँ, अफ, अफ्रीक अफ्रीका में बहस चली, इसके बारे में मैं अभी एक मिनट में बताता हूँ। तो जो डीकोलोनाइजेशन की कोशिश नहीं हुई, इसकी वजह से बहुत सारी समस्याएं हमारे यहाँ पैदा हैं। खैर वो तो एक अलग बात है। अब दोनों देशों के आ, के आंदोलन का एक दूसरे पर क्या प्रभाव पड़ता है, ये आपके सवाल में कहीं ये निहित था।
हाँ।
तो निश्चित तौर से जिस तरह से नक्सलबाड़ी के आंदोलन का प्रभाव नेपाल पर पड़ा, वैसे नेपाल में जब माओवादी जनयुद्ध बहुत तेज़ था, दस साल का जो पीरियड जिसमें था, वो उसका प्रभाव भारत के आंदोलन पर पड़ा।
नेपालमा।
और भारत में जो लोग माओवादी युद्ध में लगे हुए हैं, वो भी पीपल्स वार ही अपना कहते हैं, उसमें जो लोग लगे हुए हैं उनका मनोबल बराबर बढ़ रहा था और उनको लग रहा था कि पड़ोस में। इसीलिए आज मैं चूंकि आंदोलनों के साथ अपने को जुड़ा हुआ महसूस करता हूँ मानसिक तौर पर, इसलिए मेरी चिंता यह होती है अगर नेपाल में कोई आंदोलन पीछे जाता है तो मुझे तुरंत चिंता होती है कि इसका सीधा असर भारत पर पड़ेगा, भारतीय जनता पर पड़ेगा।
भारतमा पर्छ।
और भारत पर अगर किसी चीज़ का असर पड़ता है तो आप समझ लीजिए कि बहुत बड़ा देश होने की वजह से वो पूरे दक्षिण एशिया पर उसका असर पड़ता है।
भारतको सबै सबै जसो प्रक्रियाको असर नेपालसँग जोडिएर आउने गर्छ।
जी
धेरै धेरै समय पछिल्लो समय नेपालमा नाकाबन्दी भयो, मधेस आन्दोलन चलिरहेको थियो, संविधान जारी भएको थियो भर्खरै नयाँ, त्यो बेलामा भारतले नाकाबन्दी गरेको थियो, त्यसको तपाईँ आफैले विरोध गर्नुभएको थियो, त्यसको डटेर विरोध गर्नुभएको थियो।
जी।
यही बेला छ भारतमा नरेन्द्र मोदी प्रधानमन्त्री हुनुहुन्छ र नरेन्द्र मोदीको शासनलाई चाहिँ हिन्दू राष्ट्रवादको एउटा अन्ध कोसिस जस्तो मानिन्छ। धेरै लेखकहरू पत्रकारहरूमाथि गोली चलेको छ, धेरै मारिएका छन् र भारतमा एउटा डर जस्तो स्थिति छ अहिले। त्यो स्थितिलाई तपाईँले कसरी हेर्नु भएको छ?
नहीं, इस समय भारत की स्थिति जितनी संकटपूर्ण है इतनी पहले कभी नहीं थी, क्योंकि देखिए भाजपा जिस पार्टी को नरेंद्र मोदी बिलोंग करते हैं तो भाजपा का शासन तो पहले भी एक बार आ चुका है जब अटल बिहारी वाजपेयी प्रधानमंत्री थे और वो भी लंबे समय तक थे, पाँच छः साल का शासन था वो।
वाजपेयी
आडवाणी गृह मंत्री थे जो बहुत ही कट्टर वो माने जाते थे। लेकिन उस समय ये संकट इतना गहरा नहीं था, है? क्योंकि उस भाजपा शासन में भी एक डेमोक्रेटिक स्पेस थी, लोगों को डेमोक्रेटिक स्पेस मिली हुई थी। यह जो अभी जो शासन है ये भाजपा का शासन नहीं है, ये पूरी तरह राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ का शासन है, जिसका एजेंडा है कि हमें 2025 तक हिंदू राष्ट्र बनाना है भारत को। 1925 में इसकी स्थापना हुई थी राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की और 2025 में उसके 100 साल पूरे होंगे। तो उन्होंने घोषित तौर पर अपने दस्तावेजों में लिखा है कि 2025 तक हमको हिंदू राष्ट्र बनाना है। तो जब हिंदू राष्ट्र बनाने के एजेंडा को गुप्त रूप से रख करके, और अब तो बहुत प्रकट भी हो गया है, गुप्त भी नहीं है, जब आप काम करेंगे तो भारत जैसे विविधतापूर्ण देश में जहां आबादी में 14, 15, 16 करोड़ मुसलमान हैं, जिनको आप मानते ही नहीं हैं कि वो भारतीय हैं, और जहां इतनी विविधता है, भारत जैसे देश में जब आप केवल हिंदू राष्ट्र की बात करेंगे तो अ- अशांति फैलेगी ही।
खुला खुला अब तो खुला खुला छ।
और इसके खिलाफ अगर कोई कहता है, अगर हम सोशल हार्मोनी की बात कहते हैं, सामाजिक समरसता की बात कहते हैं, इन उनके इस एजेंडा के खिलाफ कुछ कहते हैं, तो वो हमें राष्ट्रद्रोही घोषित कर देते हैं, एंटी नेशनल कह देते हैं, हैं? आतंकवाद समर्थक कह देते हैं। इन्होंने आतंकवाद और माओवाद दोनों को एक उस पर रख दिया है, हम्म, जबकि टेररिज्म जो है और एक रिवोल्यूशनरी वायलेंस है और एक सेंसलेस वायलेंस जो टेररिस्टों का होता है, उसको आप एक साथ रख करके देख रहे हैं। तो आज जो है आपने खुद ही अभी जिक्र भी किया था, एक के बाद एक कितने पत्रकारों की, कितने बुद्धिजीवियों की वहाँ हत्या हो चुकी, और हत्या करने वाली वही ताकतें हैं जो कट्टर हिंदू मानसिकता से काम कर रही हैं, भले वो बीजेपी की ना हो, लेकिन जिस मानसिकता का निर्माण ये सत्ता कर रही है, वंदे मातरम गाइए, नेशनल एंथम के समय आप खड़े हो जाइए, सिनेमा हॉल में अगर आप नहीं खड़े होते हैं तो आप राष्ट्र विरोधी हैं, आप वंदे मातरम नहीं गाते हैं तो राष्ट्र विरोधी हैं।
हम्म।
इस तरह की बातें, ये सब तो ऐसे इश्यूज ही नहीं थे जिनको लेकर के आज इतने साल बाद आप पूरे देश में एक आतंक का वातावरण तैयार कर रहे हैं। गाय कोई आज हिंदुस्तान में पहली बार थोड़ी हुई है कि जब से नरेंद्र मोदी का शासन हुआ गाय का अस्तित्व आ गया। गाय तो बहुत पहले से, लेकिन गो रक्षा के नाम पर जो कुछ हो रहा है, तो ये सारी चीज़ें जो हैं ये पूरे एक सोशल जो फैब्रिक है, जो सामाजिक ताना बाना है, वो बिल्कुल चरमरा गया है, वो टूट रहा है। और इस सामाजिक ताने बाने को टूटने में अनफॉर्चुनेटली हमारे यहाँ का जो मीडिया है, ख़ासतौर से इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, जिसकी झलक आप लोग भी यहाँ नेपाल में पाते होंगे, उसने इसको और एग्रीवेट कर दिया है, और तेज कर दिया है।
तपाईँ हेर्दै हुनुहुन्छ कार्यक्रम disclosure. हामी रातोपाटी अनलाइन टिभीमा छौँ। यसको रातोपाटीको होम पेज र फेसबुक पेजमा तपाईँ प्रत्यक्ष यो कार्यक्रम हेर्दै हुनुहुन्छ। आज हामी भारतका एकजना चर्चित पत्रकार, लेखक, अनुवादक आनन्द स्वरूप वर्मासँग कुरा गर्दैछौँ। भारत र नेपालको राजनीतिको सम्बन्ध कसरी लामो समयदेखि जोडिएको छ भन्ने प्रसङ्ग हामीसँग छ यति बेला। अब एउटा कुरा नेपालमा पर्ने प्रभावको कुरा छ। नेपालमा नरेन्द्र मोदी आउनुभयो, उहाँको राजकीय भ्रमण थियो, उहाँ आउनुभयो, उहाँले दुईवटा कुरा भन्दाखेरि नेपालको संसदमा ठुलो ताली बज्यो। एउटा कुरा थियो बुद्ध नेपालमा जन्मिएका हुन्, अर्को कुरा थियो नेपाल सार्वभौम देश हो। यो दुईटा कुरा यति सामान्य कुरा हो जसको बारेमा कुनै उत्तेजना पैदा हुनु जरुरी छैन।
<laughs>
त्यस्तै भारतमा गाईको संरक्षण गर्ने कुरा आम किसानको कुरा हो। आम किसानलाई दुध चाहिन्छ, गाईसँग जीवन जोडिएको छ, कृषि जोडिएको छ। त्यो संरक्षण गर्ने कुरा कुनै धार्मिक आन्दोलनको विषय हुनै सक्दैन, त्यो सामान्य कुरा हो।
बिल्कुल।
यो यी सामान्य कुराहरूलाई असामान्य बनाउने जुन तरिका चलिरहेको छ र त्यसलाई सोसल मिडियाबाट एकदमै फेब्रिकेट गरेर प्रस्तुत गर्ने र एउटा आतङ्कको स्थिति निर्माण गर्ने, त्यसले भारतमा जुन मानसिकता, जुन खालको डर पैदा गरेको छ, त्यसको प्रभाव नेपालमा कतिको परेको देख्नुहुन्छ?
जी।
देखिए, नेपाल पर उसका प्रभाव निश्चित रूप से पड़े बिना नहीं रह सकता, पड़ेगा ही। लेकिन यहाँ मतलब आप लोग जो नेपाल के हैं वो इस मामले में बहुत सौभाग्यशाली हैं कि आपके यहाँ जो अब तक जो एक मानसिकता बनी हुई, जब जो मैंने कहा कि एक आंदोलन की मानसिकता रही है, उसकी वजह से इन चीज़ों का बहुत स्थायी थोड़े समय तक हो सकता है प्रभाव हो। जैसे जब नरेंद्र मोदी जी आए यहाँ पहली बार नेपाल और संसद में जब ताली भी बजी थी, मैंने उस समय एक लेख भी लिखा था नरेंद्र मोदी की नेपाल यात्रा पर, और मतलब ताली तो जब उन्होंने संसद में कहा कि नेपाल एक संप्रभु राष्ट्र है, तब भी ताली बजी। ये कोई नरेंद्र मोदी जी पहली बार थोड़ी बता रहे हैं वहाँ के लोगों को। और आश्चर्य हुआ कि पहली पंक्ति में जितने बड़े लीडर्स बैठे थे सब ताली बजा रहे थे, नेपाल एक संप्रभु राष्ट्र है इस वाक्य पर। तो कुछ बहुत अजीब सी चीज़ें हुई थी। उनकी हमेशा ये कोशिश थी कि नेपाल किसी तरह दोबारा हिंदू राष्ट्र बने, कम से कम संविधान में ये हो। आपको याद होगा कि संविधान निर्माण के बाद ही तुरंत नाकाबंदी हुई थी। हुआ ये था कि मधेश आंदोलन के लोगों ने नाकाबंदी की, लेकिन उस इतिहास में मैं अब नहीं जाऊंगा, उस पर बहुत हमने लिखा है, डेट वाइज बताया है कि नाकाबंदी पहले हुई, मधेश आंदोलन के नेताओं की बैठक बाद में शुरू हुई थी। इसलिए नाकाबंदी तो भारत सरकार ने ही की थी, क्योंकि वो नाराज़ थे, संविधान नहीं चाहते थे कि वो संविधान आवे। और आपके देश में ही कुछ अखबारों में उसका कोश्यारी जो भाजपा के लीडर हैं उनका Interview भी छपा हुआ था, जिसमें उन्होंने कहा था कि हम लोगों ने और हमने और सुषमा स्वराज दोनों ने प्रचंड से कहा था कि संविधान में हिंदू राष्ट्र इसको रहने दीजिए, क्योंकि अगर हिंदू राष्ट्र नहीं रहता है तो उत्तराखंड के जो पर्यटक जाते हैं उनको थोड़ी उलझन सी होती है, तो उनकी भावनाओं को ध्यान में रख करके संविधान में हिंदू राष्ट्र रहने दीजिए, लेकिन उन लोगों ने नहीं माना। तो ये सारी कोशिश तो उनकी होती है। गाय को लेकर के जो आंदोलन है, या भारत माता की जय वाला जो आंदोलन है, या वंदे मातरम का जो आंदोलन है, यह जो पूरा अंधराष्ट्रवाद वहाँ जो फैलाया जा रहा है, उसका असर नेपाल पर मैं समझता हूँ कि इसलिए नहीं पड़ेगा कि नेपाल में वामपंथी मानसिकता, व्यापक तौर पर लोगों के अंदर एक चेतना का निर्माण, वामपंथ वाली चेतना का निर्माण हो चुका है और वो होता जा रहा है।
यही प्रसंगमा तपाईँले वाम
नहीं, आज की तारीख में भी, आज जिस समय हम लोग यहाँ बैठ के बात कर रहे हैं, उस समय भी अगर आप टोटल नेपाल के लोगों के में जनमत संग्रह करेंगे तो आप पाएंगे कि व्यापक तौर पर वो वाम हैं। कोई बहुत गाढ़ा लाल होगा, कोई हल्का लाल होगा, लेकिन लाल है वो। और जो वाम के खिलाफ है उसकी तादाद हमेशा माइनॉरिटी में रहेगी। इसलिए जब ये चीज़ें होती हैं तो कोशिश बहुत हो रही है और यहाँ के कुछ नेताओं ने भी, कुछ वामपंथी नेताओं ने भी, मैं तो कहता हूँ कि वो कौन सा, वह कैसा वामपंथी नेता है जो अपने घर में प्रवेश करने से पहले बकरे की बलि देता है। वह कैसा वामपंथी नेता है जो भैंसे की बलि की बात करता है। ये जो धार्मिक अंधविश्वास, कट्टरता और जो कुरीतियां हैं, वो, वो उनके लिए तो वामपंथ में कहीं जगह ही नहीं है। अगर आप एक कम्युनिस्ट हैं तो सबसे पहले इन कुरीतियों से छुटकारा पाते हैं। इसका मतलब ये नहीं कि आप अधार्मिक हो जाते हैं, नहीं, आप धार्मिक बने रह सकते हैं अंदर से, लेकिन इन कुरीतियों के खिलाफ होंगे। तो यहाँ भी जो लोग कुरीतियों को करते हुए पाए जाते हैं, वही उन्हीं लोगों से ज़्यादा खतरा होता है कि वे उस मानसिकता को यहाँ फैलाएंगे जिस मानसिकता का इस समय भारत में बोलबाला है।
तपाईँले यो प्रसङ्गमा भन्नुभएको थियो कि नेपालमा जुन वाम गठबन्धन भयो, एमाले र माओवादी केन्द्र एक ठाउँमा आए, अब पार्टी एकता गर्ने प्रसङ्ग चलिरहेको छ। यो कुरा चाहिँ भारतमा पछिल्लो समय चलिरहेको अन्धराष्ट्रवादको परिप्रेक्ष्यमा यो कुरा सही छ भनेर तपाईँले भन्नुभयो। वाम आन्दोलनको, कम्युनिस्ट आन्दोलनको दृष्टिकोणबाट पनि यो सही छ त अहिले भएको वाम गठबन्धन?
देखिए, इसको दो दो दृष्टिकोण से, दो नज़रिए से देखा जा सकता है। एक तो व्यापक दृष्टिकोण यह है कि इस समय पूरी पूरी दुनिया में एक दक्षिणपंथी और फासिस्ट विचारधारा का ऑफेंसिव आक्रामकता दिखाई दे रही है। मैं प्रसंग बस आपको केवल ये याद दिला दूं कि अभी 23 अक्टूबर को, यानी अब से कुछ ही दिन पहले 23 अक्टूबर को अमेरिका में नेशनल लीग ऑफ फुटबॉल शायद है, एनएलएफ या नेशनल फुटबॉल लीग, उसके प्लेयर्स ने नेशनल एंथम गाते समय घुटने के बल वो बैठ गए।
और उन्होंने, वो केवल ब्लैक नहीं थे, वाइट भी थे, और वो राष्ट्रीय टीम थी। और उस पर ट्रंप इस तरह नाराज़ हुए कि ट्रंप ने अपने भाषण में उस प्लेयर का नाम लेकर के बहुत गंदा शब्द का इस्तेमाल किया अपने भाषण में, कहा he is a son of a bitch, जिसके विरोध में अगले दिन 200 प्लेयर्स ने फिर वो किया और उन्होंने एक स्टेटमेंट जारी किया कि उस राष्ट्रगान का हमसे क्या मतलब जो हमें इस तरह उत्पीड़ित कर रहा हो ब्लैक्स को, इसलिए हम इस राष्ट्रगान के विरोध में, नहीं तो राष्ट्रगान के समय वहाँ लोग ऐसे खड़े होते हैं, वो लोग घुटने के बल बैठ गए कुछ लोग, और कुछ लोग उनको कहते थे लॉक्ड हैंड, एक दूसरे के हाथ में हाथ फंसा करके खड़े हुए। तो अमेरिका में भी ये जो अंधराष्ट्रवाद है, जिस पर ट्रंप ने कहा है कि अगर राष्ट्रगान का आप अपमान करते हैं तो आप एंटी नेशनल हैं, you don't have any right to live in this country, ऐसा कहा और गालियां दी। वही तो मैं कह रहा हूँ कि पूरी दुनिया में जो एक मानसिकता इस समय
यूरोपमा पनि फैलिएको छ, यो
यूरोप में है, जापान में है, हर जगह ये मानसिकता जो फैली हुई है। और भारत में नरेंद्र मोदी जी के शासनकाल में तो ये साफ साफ दिखाई दे रहा है। तो ऐसे में अगर नेपाल में कोई वाम एकता होती है तो इसको इसको एक हम बहुत welcome development मानते हैं, क्योंकि इस ऑफेंसिव को रोकने का एक तरीका ये हो सकता है कि हम यहाँ वो नहीं होने देंगे, अपने देश में हम ऐसा नहीं होने देंगे। वाम एकता ये बात कहती है। तो जब व्यापक परिप्रेक्ष्य में आप देखेंगे तो इस नतीजे पर पहुंचेंगे। अब अगर आप एक क्रांतिकारी राजनीति के दृष्टिकोण से देखें, कम्युनिस्ट क्रांतिकारी राजनीति के दृष्टिकोण से देखेंगे, यानी जो लोग दंतेवाड़ा में संघर्ष कर रहे हैं या जो नक्सलबाड़ी की विरासत को लेकर के चल रहे हैं या झापा की विरासत को लेकर चल रहे हैं, उनके दृष्टिकोण से देखेंगे तो यह एक चुनावी एकता है और ये इसी सिस्टम को मजबूत करने वाली एकता है। यानी नेपाल में अगर आप विप्लव जी की पार्टी के नज़रिए से देखेंगे तो वो भी अपनी जगह पर सही है कि यह एक चुनावी एकता है। और अगर ये एक हो जाते हैं तो चूंकि ये क्रांति को कोई मदद नहीं पहुंचा रहे हैं, ये रिफॉर्मिज्म की तरफ चले गए हैं, पूरी तरह से संशोधनवाद और सुधारवाद की गिरफ्त में हैं, संसदवाद के दलदल में फंसे हुए हैं, इनसे जनता का कोई भला नहीं होने वाला है। यह एक दृष्टिकोण हो सकता है। मैं इन दोनों दृष्टिकोणों को सही मानता हूँ, हाँ? लेकिन अगर आप मेरी व्यक्तिगत राय जानना चाहेंगे तो मैं अपने को दंतेवाड़ा के पक्ष में खड़ा हुआ पाता हूँ। मैं अपने को विप्लव के पक्ष में खड़ा हुआ पाता हूँ, जो अभी भी उस क्रांति की मशाल को किसी भी रूप में जिंदा रखे हुए है, जिसके प्रति यहाँ के लोगों में एक भय पैदा हो गया कि हम जिस उद्देश्य को लेकर के चले थे, उद्देश्य तो बहुत सीधा था कि नेपाल की सामाजिक संरचना में आमूल परिवर्तन, ठीक है ना। अब नेपाल की सामाजिक संरचना में आमूल परिवर्तन अगर संसद के जरिए भी हो जाता है तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन यह नहीं हो सकता है। ये हम लोगों ने इतिहास में देख लिया है, पेरिस कम्यून से लेकर के आज तक देख लिया है कि जिस तरीके से ये लोग करना चाहते हैं वो नहीं हो सकता है।
तर पनि विश्व परिस्थितिलाई हेर्दाखेरि यसलाई एउटा सकारात्मक कदम मान्न सकिन्छ।
मैं सकारात्मक कदम मानता हूँ, बशर्ते इसको ये लोग सिंसियरली आगे ले जाएं।
अन्तिममा एउटा पत्रकारिताको लामो इतिहास छ तपाईँसँग, थोरै पत्रकारिताको कुरा गरौँ। संसारभरिको मेन स्ट्रिम जर्नलिजम जसलाई भनिन्छ, मेन स्ट्रिममा सामान्यतया त्यो कुरा बेच्ने कोसिस गरिन्छ जुन कुरा बिक्छ, अनि जुन कुरा बिक्छ त्यो बिक्ने भनेको राज्य सत्ताले निर्माण गरेको एउटा मानसिकता हुन्छ, त्यो मानसिकतामा फिट हुने कुरा बिक्छ, अरू कुरा बिक्दैन। त्यसकारण जुन हासियवाली बात तपाईँले भनिरहनु भएको थियो, त्यो सीमान्तमा रहेको आवाज, सीमान्तका जनताको आवाज, दलितको आवाज, जनजातिको आवाज, गरिब किसानको आवाज, त्यो आवाजलाई लैजाने एउटा नयाँ चाहिँ जुन जर्नलिजम छ, जस्तो खालको जर्नलिजमको तपाईँले प्र्याक्टिस गरेर आउनुभयो, पछिल्लो समयमा पी साईनाथले केही कोसिस गरिराख्नु भएको छ इन्डियामा, त्यो दृष्टिकोणबाट हेर्दाखेरि जनपक्षीय पत्रकारिता अगाडि बढाउने उपाय के छ? अगाडि बढ्छ कि बढ्दैन, कस्तो लाग्छ? जबकि यति बेला यत्रो ठुलो माहौल छ, यत्रो ठुलो हल्ला छ, मिडियाको बुम भएको भनिन्छ, सोसल मिडिया पनि सँगसँगै छ, त्यसमा उपाय के छ त सीमान्तका जनताको आवाज?
देखिए, वो तो आपका कहना सही है कि ये जो बुर्जुआ जगत है, जो पूंजीवादी जगत है, उसका यह मानना है कि जो चीज़ बिकती है उसको आप लेकर के आओ, ठीक है। लेकिन जो जनपक्षीय पत्रकार हैं, जो पत्रकारिता में इसलिए उन्होंने प्रवेश किया था, बहुत सारे हमारे ऐसे मित्र हैं जो आईएएस ऑफिसर हो सकते थे, आईपीएस ऑफिसर, आप लोगों के भी बहुत सारे ऐसे होंगे जो काफ़ी इंटेलिजेंट थे, किसी भी कंपटीशन में जा सकते थे कहीं भी, लेकिन वो पत्रकारिता में आए क्योंकि उनके अंदर एक भावना थी कि सामाजिक बदलाव में हम अपनी कोई भूमिका शायद अदा कर सकें अपनी लेखनी के ज़रिए, तो वो आए।
वो निश्चित तौर से आज बहुत निराशाजनक स्थिति में है, क्योंकि पूरा जो सिनेरियो है, पूरा जो परिदृश्य है, वो इतना धुंधला हो गया है और पूंजीवादी विचारों से, कंज्यूमरिज्म के विचारों से इतना ग्रस्त हो गया है। और पत्रकारिता पर भारत में ख़ास तौर पर कारपोरेट घराने पूरी तरह से छा गए हैं। जितने भी चैनल्स हैं उसमें से 80 परसेंट चैनल्स पर अंबानी जैसे पूंजीपतियों का कब्जा हो गया है और जो बाकी चैनल हैं उनका दम घुट रहा है। लेकिन इसके बीच में ही जैसे आपने पी साईनाथ का जिक्र किया, पी साईनाथ ने अकेले ही तमाम मीटिंगें करके तमाम रिपोर्ट्स कहीं न कहीं जैसे
पीपल्स आर्काइव
कहीं न कहीं गुंजाइश दे करके उन्होंने प्रकाशित कराया। जब तक हिंदू में रह सके हिंदू में रह करके उन्होंने किया, जब हिंदू में नहीं है तो अपने किसी वेबसाइट के जरिए, तो उसका असर तो हुआ, लोगों को पता चला। और इतना पता चला कि सत्ता में जो लोग बैठे हैं वो भी थरथराने लगे इस इंफॉर्मेशन से। ऐसा नहीं कि उनके पास इंफॉर्मेशन नहीं थी, इस जानकारी से कि यह इंफॉर्मेशन आम लोगों तक पहुंच गई, इस घटना से वो घबरा गए। इंफॉर्मेशन तो उनके पास थी जो आत्महत्याएं हो रही थी, लेकिन वो ये घटना आम लोगों तक भी पहुंच गई। तो आम लोगों तक जो चीज़ें पहुंचाई जा सकती हैं और जिसको सत्ता छिपाना चाह रही है, आज सबसे ज़्यादा ज़रूरी ये हो गया है कि स्टेट जिस चीज़ को छिपाना चाह रहा है उसको आप सारे जोखिम उठा करके जनता तक ले जाएं। इसमें जोखिम बहुत है। फिर भी एक वेबसाइट बन रहा है, उसके खिलाफ वो काम करेंगे, वो बंद हो जाएगा, दूसरा वेबसाइट शुरू होगा। और वेबसाइट्स भी जब नहीं रहेंगे तो लोग छोटे छोटे समूह बना करके इन खबरों को फैलाएंगे। और आज साढ़े तीन साल हो गया नरेंद्र मोदी के शासन में आए हुए, जिस समय वो सत्ता में आए थे उनकी तूती बोल रही थी, लेकिन आज उन वो बिल्कुल बैक फुट पर हैं, जबकि सारा मीडिया आपके पास है, लेकिन आप जनता को धोखा नहीं दे पा रहे हैं, क्योंकि अगर आप रोजगार नहीं पैदा किए तो मीडिया कितना बोलेगा। अगर रोजगार, आपने कहा था कि एक करोड़ रोजगार हर साल पैदा होंगे, और हालत यह हो गई है कि बीस पच्चीस हज़ार लोग हर साल निकाले जा रहे हैं, रोजगार तो पैदा होने के दूर। तो मीडिया आपके पास है, फिर आप देखिए यहाँ कोई भी चैनल उठा के देख लीजिए, नॉन इश्यूज़ पर जो है डिबेट चल रही है, नॉन इश्यूज़ को आप 20-20 मिनट 15-15 मिनट का स्लॉट दे रहे हैं, और जो तमाम इम्पोर्टेंट इश्यूज हैं वो, तो जनता भी धीरे धीरे ऊब रही है। इसलिए हमें अभी करना ये है कि जो यंगर जनरेशन है जो मीडिया संस्थानों से पढ़ करके निकल रहा है, उनके बीच हम ज़्यादा से ज़्यादा इंटरेक्ट करें और उनको बताएं कि पत्रकारिता है क्या।
हम्म, हम्म, हम्म,
और यह काम भारत में हमारे कुछ मित्र कर रहे हैं और उसके बड़े सकारात्मक नतीजे भी आ रहे हैं।
हम्म,
मैं समझता हूँ कि नेपाल में भी आप लोग अगर इसको थोड़ा एक योजनाबद्ध ढंग से करें तो मीडिया को काउंटर करने के लिए हम एक काउंटर मीडिया जैसा प्रोग्राम शुरू कर सकते हैं।
हम्म, हम्म, हम्म। हाम्रो कार्यक्रममा आइदिनु भयो, बहसमा भाग लिइदिनु भयो, तपाईँलाई धेरै धन्यवाद।
धन्यवाद।
disclosure को समय सकिएको छ। हामीले भारतीय पत्रकार, लेखक, अनुवादक आनन्द स्वरूप वर्मासँग कुरा गऱ्यौँ। उहाँका अनुभवहरू, उहाँको ज्ञान बाँड्ने कोसिस गऱ्यौँ। तपाईँसँग फेरि अर्को कार्यक्रममा यस्तै नयाँ कुरासहित हामी उपस्थित हुनेछौँ। आजलाई बिदा दिनुहोस्। नमस्कार।